वेल्कम्स इवरीवन एवी समाने ज्यान में आपका स्वागत है आज का टॉबिक है मॉडेम क्या है What is मॉडेम? मॉडेम, मॉडेम सब्द दो सब्दों मॉडियूलेटर के मो और डिमॉडियूलेटर के डैम से मिल कर बना है जो इसकी कारेप्रणाली को दर्शाता है मॉडेम का प्रयोग कंप्यूटर को टेलिफोन या केबल से डाटा भेजने के लिए किया जाता है या एक प्रकार का हाड़वेर डिवाइस है जो एनालोग और डिजिटल डेटा के बीच वास्तविक समय में दो तरफा नेटवर्क संचार के लिए परिवर्तित होता है या कंप्यूटर या राउटर को ब्राउट बैंड नेटवर्क से जोड़ता है तो दोस्तो ये है राउटर और हम पढ़ रहे हैं मॉडेम मॉडेम क्या है मॉडेम की कारिप्रणाली डिजिटल सिगनल एनालोग फोल लाइन पर ट्रांस्मिट नहीं हो सकते हैं इसलिए डिजिटल सिगनल्स को एनालोग सिगनल्स में परिवर्तित किया जाता है या क्रिया मॉडियूलेशन कहलाती है इसी प्रकार एनालोग सिगनल माध्यम पर transmit नहीं हो सकते हैं इसलिए analog signal को digital signals में परिवर्थित किया जाता है यह क्रिया demodulation कहलाती है modulation और demodulation इन दोनों क्रियाओं को करने वाला एक device होता है जिसे modem कहते है modem demodulation तथा modulation का संचिप्त रुप है modem की गति को bps या kbps में मापा जाता है दोस्तो यह है modem तथा यह है digital computer जो की telephone line से attach होता है तथा analog को digital में और digital को analog में परिवर्थित करता है इस तरह modem की कारिव प्रणाली होती है दोस्तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए thanks for watching